क्यों आती है हमें jamhai? क्यों छलकते हैं Khushi के aansu? Makkah भूनने पर क्यों उछलते हैं दाने? Chand का आकार आखिर ऐसा क्यों है? साढ़े चार साल तक अंडों की सुरक्षा करने के बाद कौन सा जीव है जिसे बच्चे प्राप्त होते हैं? नमस्कार, मैं हूं अंकुश पांडे और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको ऐसे ही सवालों के जवाब देने के लिए ये वीडियो बना रहा हूं, इसलिए बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखें, जिससे आपको मालूम हो सके कि इन सब घटनाओं में सच्चाई क्या है और साइंटिफिक सच्चाई आपको मालूम होगी। तो शुरू करते हैं। क्यों आती है हमें jamhai? हमें जब ऊब होती है या नींद का अनुभव होता है तो हम उबासी लेते हैं। निश्चित रूप से आपने भी ऐसा किया होगा। क्या आपने कभी गौर किया है कि किसी को उबासी लेते देख आसपास के लोग भी उबासी लेने लगते हैं? यह एक सिद्धांत पर आधारित है। किसी को उबासी लेते देखकर, किसी फोटोग्राफ को देखकर या उसके बारे में पढ़कर और यहाँ तक कि उबासी के बारे में केवल सोचकर भी हमें उबासी आ सकती है। तकनीकी रूप से उबासी एक परिवर्ती क्रिया है जिसमें गहरी सांस लेने के बाद मुंह खुलता है और ऑक्सीजन धीरे से फेफड़ों के अंदर जाती है। यह व्यवहार अनैच्छिक नियंत्रण में अधिक होता है और इसे नियंत्रित नहीं किया जा सकता या इसे दबाया नहीं जा सकता। इसलिए जब आप उबासी लेने वाले हों तो आप उसे पूरा कर ही लें, नहीं तो कई बार जबड़े जकड़ सकते हैं। दूसरा सवाल है, क्यों छलकते हैं Khushi के aansu? जब हम अपनी पलकें झपकाते हैं या फिर खुलकर हंसते हैं तो हमारी अश्रु ग्रंथियां यांत्रिक रूप से खुद ही दब जाती हैं और aansu बाहर आ जाते हैं। भावुकता भी अश्रु ग्रंथियों को सक्रिय करती है। क्रोध, दुख, Khushi और अन्य मौक़ों पर अश्रु ग्रंथियों पर दबाव पड़ने से अश्रु स्रवित होते हैं। अश्रु आँखों को साफ रखने के लिए बहते हैं। जब हम रोते हैं तो हमारी आँखों के चारों ओर की मांसपेशियों में खिंचाव होता है और आँखों के पास की अश्रु ग्रंथियों पर दबाव पड़ता है। इसी से aansu बह निकलते हैं। aansu एक तरल है जो हमारी आँखों की रक्षा करता है। ये आँख की अश्रु नलिकाओं से निकलने वाला लिक्विड है जो पानी और नमक के मिक्सर से बना होता है। जब कभी भी धुआं, धूल या प्रदूषण से और प्याज काटते समय हमारी आंखें प्रभावित होती हैं, तब अश्रु ग्रंथियां सक्रिय होकर जलन पैदा करने वाली बीमारियों को पतला करके आँख से दूर करने की कोशिश करती हैं और आँख को इनसे प्रभावित होने से बचाती हैं। वैसे तकनीकी रूप से aansu आँख में होने वाली दिक्कतों की इंडिकेटर हैं। ये आँख को शुष्क होने से बचाते हैं और इसे साफ और कीटाणु रहित रखने में मदद करते हैं।
और अगला प्रश्न है, Makkah भूनने पर क्यों उछलते हैं दाने? पॉपकॉर्न बनाने के लिए आमतौर पर जिस तरह के अनाज का इस्तेमाल किया जाता है वे सख्त होते हैं। इनके बीच के हिस्से में दाना होता है जिसके ऊपर कठोर स्टार्च की परत होती है। इसमें 10 से 15 प्रतिशत नमी भी होती है। जब अनाज को भूना जाता है तो सबसे पहले निचले हिस्से की नमी गर्म होती है, जो गर्म होकर वाष्प में बदल जाती है और फैल जाती है। इसके फैलने से ऊपरी कठोर सतह पर दबाव पड़ता है और अनाज का दाना फट जाता है। यह वाष्प दाने के निचले हिस्से से एक झटके से निकलती है और न्यूटन के तीसरे नियम के मुताबिक दाने को ऊपर उछाल देती है। आइए अब जानते हैं Chand का आकार आखिर ऐसा क्यों है? Chand किनारों से चपटा और बीच से मोटा क्यों दिखता है? वैज्ञानिकों ने वैज्ञानिकों के अनुसार चंद्रमा के इस आकार की वजह पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल है। चार अरब साल पहले जब Chand ठंडा होना शुरू हुआ और इसके साथ ही ठोस होने की प्रक्रिया शुरू हुई, तभी इसका आकार नींबू जैसा होना शुरू हुआ। चंद्रमा के धीरे धीरे ठंडे होने का सिद्धांत सबसे पहले वर्ष अट्ठारह सौ अट्ठानवे में दिया गया था, लेकिन इसका आकार गुरुत्वाकर्षण की वजह से ऐसा है, यह ताज़ा शोध में बताया गया है। साढ़े चार साल तक अंडों की सुरक्षा। जी हाँ, एक ऐसा जीव भी है जो साढ़े चार साल तक अपने अंडों की सुरक्षा करता है, तब कहीं उसे बच्चा प्राप्त होता है। वैज्ञानिक वैज्ञानिकों के अनुसार गहरे समुद्र में रहने वाले octopus के अंडे से नन्हा जीव निकलने में साढ़े चार साल का वक्त लगता है। यह किसी भी प्राणी के लिए सबसे लंबा समय है। इस दौरान मादा octopus अन्य जलीय जीवों की अन्य जलीय जीवों से अंडों की पूरी हिफाजत करती है। इससे नन्हे octopus को विकसित होने के लिए जहां पूरा समय मिलता है, वहीं मां को भी कई साल तक ज़्यादा भोजन नहीं जुटाना पड़ता है। octopus के बारे में यह जानकारी 25 साल के शोध का नतीजा है। साढ़े चार साल तक अंडों में रहने की वजह से जन्म के समय octopus अपना भोजन खुद जुटाने में समर्थ हो जाता है। नमस्कार, धन्यवाद। और फिर आगे के इसी तरह के फैक्ट जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।